तो हेलो my YouTube friends, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं भी बहुत ही बढ़िया हूँ। और अभी देखिए सुबह का टाइम है और यहाँ पे मैंने एक किलो का जो है आंवला लिया हुआ है, एक किलो के आसपास में, और इसको अच्छे से जो है धो लिया है। और इसको धोने के बाद जो यहाँ पे देखिए मैं चाकू से इस तरीके से इसमें कट लगा रही हूँ। तो तीन से चार या जो भी इसमें लाइनें होती है ना, ड्रॉ हो रखी होती हैं, उन्हीं लाइनों पे मैं जो है यहाँ पे कट लगा दे रही हूँ। तो यहाँ पे जो है मैं आंवले की आज जो है बहुत ही प्यारी सी, अच्छी सी, टेस्टी सी रेसिपी <laughs> बनाने वाली हूँ, जिसको आप कलौंजी भी बोल सकते हैं। और साथ ही साथ में मैंने यहाँ पे देखिए मटर आलू की सब्ज़ी भी रखी हुई है, तो ये हो जाएगी और इसको रख दूँगी। और यहाँ पे देखिए मैंने कलौंजी, हींग और सौंफ लिया हुआ है इसके तड़के के लिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको तड़का दे दिया है। और अभी जो हमने अपना आंवला रखा हुआ था, थोड़ा सा कट लगा के उसको डाल दूँगी मैं यहाँ पे। तो आप जो है इसको सब्जी सब्जी भी बोल सकते हैं, आंवले की सब्जी भी या चटनी भी, जैसे हम उसकी बनाते हैं, आम की कलौंजी बनाते हैं उस तरीके से। तो यहाँ पे हल्दी, मिर्ची, काला नमक और नॉर्मल नमक और धनिया पाउडर मैंने लिया है और ज़्यादा कुछ मसाले यहाँ पे नहीं लिए मैंने। और इसको थोड़ी देर रोस्ट करना है, जैसे नॉर्मल सब्जी को हम भूनते हैं हल्का सा, उस तरीके से इसका कच्चापन निकालना है, भूनना है। और फिर बाकी जो है मसाले डाल देने हैं अच्छे से। और थोड़ी देर जो है यहाँ पे मसालों के साथ भी इसको भूनना है। और उसके बाद फिर देखिए थोड़ा सा यहाँ पे पानी डाल करके थोड़ा मिक्स करना है इसको। और मिक्स करने के बाद जो है यहाँ पे ढक्कन लगा करके इसको जो है रख देना है पकने के लिए। तो ये देखिए मैं इसको ढक करके छोड़ दूँगी। और साथ के साथ मैंने यहाँ पे मलाई रखी हुई थी निकाल के एक डेढ़ घंटे से। तो मलाई को देखिए मैं इस तरीके से निकाल लेती हूँ, घी निकालना है मुझे इसमें से मक्खन। तो पहले मैं जो है इसको मिक्सर ग्राइंडर से करती थी और उसमें जो है काफ़ी झंझट लगता था मुझे, ऐसा लगता था कि मैं बहुत इजी तरीके से निकाल रही हूँ, लेकिन जब से मैंने इस तरीके से हाथ से निकालना शुरू किया है ना, मैं कभी भी जो है अब मिक्सी को हाथ नहीं लगाती। तो देखिए मैंने एक, एक से डेढ़ घंटे पहले जो है निकाल करके रख दिया था अच्छे से। और आप काफ़ी देखिए इसमें एक मिनट भी नहीं लगता इसको घुमाने से। और इस तरीके से अच्छे से करछी से हिलाओ तो इसमें जो है काफ़ी अच्छे से हो जाता है। और ये धनिया मैंने कट करा था ना, उसी का एक टुकड़ा पड़ा है इसमें। और अभी देखिए घी जो है, मक्खन जो है अच्छे से अलग हो गया है इसमें से। और मैंने इसमें ठंडा पानी डाल दिया था बर्फ़ वाला। और ये देखिए ये भी ठंडा पानी ही रखा है मैंने, तो इसको इसमें से निकाल करके और ठंडे पानी में जो है इसको डाल देना है इस तरीके से, क्योंकि इसमें जो है अगर गर्म पानी का यूज़ करेंगे तो फिर वापस से पिघल जाएगा। तो देखिए इसमें दो तीन पानी से जो है मैंने अच्छे से निकाल लिया था इसको, ताकि जो है स्मेल ना आए, क्योंकि कुछ थोड़ा सा मुझे बच्चों के लिए खाने के लिए भी रखना था। और बाकी का जो है मैं घी निकाल लूँगी। और इसमें धनिया बार बार मिल जा रहा था मुझे।
तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसको पानी निकाल लिया है। पानी नहीं निकालेंगे तो बाद में जो है थोड़े एक दो दिन बाद जो है स्मेल करना स्टार्ट कर देता है। तो इस तरीके से मैं अच्छे से धो धो कर इसमें पानी निकाल लूँगी। तो देखिए इतना सारा निकल गया है मेरा। और अभी आंवले को चेक करते हैं तो देखिए हल्का सा ये जो है दबने लग गया था, अधपका जिसको बोल सकते हैं। तो उसके बाद जो मैंने यहाँ पे चीनी ऐड करी है तो आप चीनी की जगह गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं। और गुड़ जो है अभी सर्दी चल रही है तो गुड़ का जो है काफ़ी अच्छा वो आएगा इसमें। तो मेरे पास गुड़ था नहीं, इसलिए मैंने इसमें चीनी ऐड कर दी है। और देखिए चीनी ऐड करने के बाद जो इसको थोड़ी देर मिक्स करना है और इसके बाद देखिए जो अच्छे से पक गया था मेरा। और आप चीनी जो है अच्छा खासा इसमें डाल सकते हैं, मैंने ज़्यादा नहीं डाला था। आप ज़्यादा अच्छा डालेंगे तो इसमें चाशनी जैसा बन जाएगा। तो मुझे बस हल्का सा इसमें मिठास चाहिए था, क्योंकि मुझे आंवले की गुडनेस चाहिए थी इसमें। तो देखिए कितना अच्छा जो है यहाँ पे बन के तैयार हुआ है और अच्छी तरह से देखिए पक भी गया है। तो हम इसको जो खाएँगे तो थोड़ा खट्टा मीठा सा और तीखा सा लगेगा। तो आप सुबह सुबह खाइए तो बहुत ही फ़ायदा करेगा। और अभी जो है मैंने देखिए नहा लिया है और मैं छत पे जो यहाँ पे कपड़े डालने आई हूँ तो एरोप्लेन था तो मैंने वीडियो शूट कर लिया।
अरे वीडियो बना रही है। क्या मैं छत पे गई थी लेडीज़ से बैठी थी छत पे और वीडियो।
ये बैठी ना लेडीज़। तो अभी जो है मैं नीचे आ गई हूँ कपड़े डाल करके और वहाँ पे जो है मेरी दो एक दो पड़ोसन बैठी थी तो वो कह रही थी बोल देना कि मेरी छत पे जो है कुछ लेडीज़ बैठी थी। और अभी मैं यहाँ पे देखिए खाना खाने लगी हूँ तो मैंने यहाँ पे कद्दू की सब्ज़ी और छाछ लिया हुआ है। तो आज मैं कुछ देसी स्टाइल में खाने वाली हूँ। तो देखिए मैंने रोटी चूर करके रखी हुई है और अभी जो है मैं छाछ वाले इसमें डाल दूँगी कद्दू में और इसको थोड़ी देर भिगो कर छोड़ दूँगी और उसके बाद जो है फिर मैं इसको खाऊँगी। तो बहुत ही टेस्टी लगती है और इस तरीके से जो है अजीबो गरीब खाना कौन कौन खाता है ज़रूर बताना। तो देखिए यहाँ पे मेरा खाना बिल्कुल तैयार है और आप लोग भी खा लीजिएगा और अगर अच्छा लगे तो खाइएगा। और चलो मैं खा कर के मिलती हूँ आप लोगों से और अभी बाल वाल भी जो है सुखा लेती हूँ। तो अभी देखिए रात का टाइम हो गया है काफ़ी टाइम हो गया है, नौ साढ़े नौ बज गए हैं और <laughs> हमारी आद्या को देखिए इसको मैं लिटा रही थी तो ये बिल्कुल भी सो नहीं रही थी और ये देखिए उठ कर के बैठ गई है और किस तरीके से जो है बैठे बैठे जो है नींद में गिरे जा रही है, लेकिन सोना नहीं चाहती है। आजकल ये हमेशा ऐसे ही करती है, दिन में भी बिल्कुल ऐसे ही करती है। इसके साथ लेटोगे बैठोगे तभी जाके ये सोती है और नहीं तो अकेले में अगर इसको लेटाओ तो इस तरीके से बैठे बैठे सोना स्टार्ट कर देगी, लेकिन बिल्कुल भी जो है सोएगी नहीं। तो <laughs> इसको मैंने तो बोला सोने के लिए और इस तरीके से देखिए कर रही है बैठे बैठे और साथ में ऋषभ भी जो है जगे जा रहा है, कोई भी जो है सोने का नाम नहीं ले रहा है। तो अभी इसके साथ जो है मैं जब लेटूंगी तभी जाके ये नींद आएगी इसको। तो काफ़ी हंसी भी आ रही थी देख करके, कितनी क्यूट लग रही थी मतलब देखने से। तो ये बहुत ज़्यादा जो है चिढ़ गई थी और रोने लग गई थी तो मैं इसके पास आकर के देखिए लेटी हूँ और अभी मैं जो अपना वीडियो एडिट कर रही थी, लेकिन छोड़ करके मैंने कहा चलो इस पहले इसको सुला देती हूँ। तो ये लग नहीं रहा है इसको देख करके कि अब ये सोएगी और उल्टा मुझे ही सुला देगी, इस तरीके की जो है हरकतें कर रही है, ये बिल्कुल भी जो है सोना नहीं चाहती है।
और खेलना स्टार्ट कर दिया मेरे साथ। और हमेशा ऐसे ही करती है, जब भी इसके पास आओ तो खेलना स्टार्ट कर देती है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही है। आप लोगों को आज का ब्लॉग कैसा लगा मेरा कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.